मज़ा लगे तो मज़ा लीजिए और करके लाइक और सब्सक्राइब हमारे चैनल को बेल आइकन दबा दीजिए। अगर वीडियो लगे आपको पूरा तो पहले वीडियो देखिए पूरा। जी स्वागत करता हूँ सभी लोगों का, मैं रोशन कुमार आपका अपने ब्यूटीफुल चैनल RR Education 07 पे। ना जाने आजकल के बच्चों का क्या हो गया, ससुरा एक दूसरे के पीछे एकदम पगलायल रहता है। अगर लड़का है तो लड़की के पीछे, लड़की है तो लड़का के पीछे। देखते हैं कि फोन पे लगा रहता है चार चार घंटा पाँच पाँच घंटा, जब देखो बिजी रहते हैं, पढ़ाई लिखाई करते नहीं है, बिल्कुल एकदम मन लगा नहीं रहता, क्लास में अचानक हंसने लगते हैं, इधर देख रहे उधर देख रहे, ध्यान रहता नहीं है। तो बच्चों उन लोगों से मैं कहना चाहूँगा कि अभी का जो आप लोगों का समय है ये एकदम गोल्डन समय होता है। इसमें 16 से लेकर के जो आपके 20-22 तक उम्र होता है ये एकदम गोल्डन समय होता है। इसमें या तो आप अपना करियर को बना सकते हैं या तो आप बिगाड़ सकते हैं। देखिएगा मैक्सिमम बच्चे जितने भी होते हैं इसी उम्र में या तो बिगड़ते हैं या तो बिगड़ते हैं। जितने भी परिवर्तन होते हैं इसी उम्र में होते हैं। शारीरिक बदलाव इसी में होता है, मानसिक बदलाव भी इसी में होता है। देखना इसी की उम्र में किसी का कोई खैनी खाना सीख जाएगा, कोई बीड़ी पीना सीख जाएगा, कोई सिगरेट पीना सीख जाएगा, कोई दारू पीना सीख जाएगा, और कोई बच्चा अपना करियर को बना लेता है। तो मोस्ट ऑफ द बच्चा क्या होता है कि इस, इस एज में आकर के एक दूसरे के प्रति अट्रैक्ट होने लगता है। तो अट्रैक्शन को छुपाने के लिए क्या बोलता है कि मैं तुम्हारे तरफ अट्रैक्ट हो रहा हूँ, ये बात ना करके क्या कहता है कि मुझको तुमसे प्यार हो गया है। अगर लड़का है तो लड़की को बोलेगा और लड़के तो लड़का बोलेगा मुझको तुमसे प्यार हो गया। और जैसे दोनों का अगर फीलिंग मैच कर गया तो दोनों एक दूसरे लग जाएंगे और घंटों वेस्ट करेंगे। देखिए समय एक ऐसा चीज़ जिसको कभी भी वेस्ट नहीं करना चाहिए, इसको इन्वेस्ट करना चाहिए। क्यों? आप या तो समय को यूज कर सकते हो या तो आप लूज कर रहे हो, ठीक ना। समय आपको दोबारा मिलेगा नहीं, समय आपको मौका नहीं देती। समय एक बार बोलती मैं लौट के वापस नहीं आऊँगा, ठीक है। समय क्या कहती है, आज हमारा यूज कर लो, मैं तुमको आगे ज़िंदगी बना दूंगा, ठीक है। जैसे पैसा क्या कहती है कि आज हमको बचा लो, मैं आगे तुमको बचा लूंगा, ठीक है। तो बच्चों मैं कहना चाहूँगा कि ये प्यार व्यार के चक्कर में कभी मत पड़िए, ऐसा करना एकदम गलत है। क्यों गलत है? देखिए जो आप प्यार अपने कोचिंग में, अपने इंस्टीट्यूट में, अपने स्कूल कॉलेज में या तो अपने वातावरण में ढूंढ रहे हैं, वो आपका रियल प्यार नहीं, परमानेंट प्यार नहीं। परमानेंट प्यार वो है जो आपको अपने घर से मिलता है, अपने माता पिता के द्वारा मिलता, भाई बहन के मिलता, वो भी तो एक प्यार है। तो आप वहाँ संतुष्ट क्यों नहीं हैं? आप बाहर प्यार क्या ढूंढते हैं? वो एकदम टेम्पोररी है, वो एकदम गलत चीज़ है, आपके डिस्ट्रैक्शन का वो एक प्रकार का जरिया है। बच्चों ध्यान देना, जीवन में 36 आएगी 36 जाएगी, लेकिन जिंदगी भर साथ वही निभाएगी जो मम्मी पापा ढूंढ के लाएगी, ठीक है। ठीक है, आपके जीवन में दो प्रकार के वर्क आते हैं, एक आता है मेन वर्क, एक आता है मल्टीपल वर्क, ठीक है। तो आपका जो मेन वर्क है फिलहाल जिस एज में आपको, आपका पढ़ाई करना या तो आपका फ्यूचर बनाना, ये आपका मेन वर्क है, ना कि किसी के प्रति पीछे घूमल चलना। देखो बच्चों ध्यान देना कि अगर किसी को किसी से दोस्ती हो गया, फ्रेंडशिप हो गया, तो एक साल, छः महीना, चार महीना, पाँच महीना, बारह महीना, तेरह महीना, जो भी है, शुरुआत में एकदम कचकचा के चार घंटा पाँच घंटा बतियाएंगे, लेकिन जैसे ही धीरे धीरे पुराना होता जाएगा, देखना उन लोग पाँच मिनट दस मिनट इरिटेट हो जाएंगे, बोर हो जाएंगे। तो ये क्या है, एक प्रकार का आपका एक साल वेस्ट करके आप उससे बोर हो गए, मतलब क्या हुआ, आपका नुकसान हुआ पूरा पूरे एक साल। यदि यही एक, एक साल अगर आप कहीं पे पढ़ाई में या तो किसी बिजनेस में या तो कहीं पे भी इन्वेस्ट करते समय को, तो आप एक साल के बाद आदमी बन जाएंगे। आपका एक सक्सेस, सक्सेस का सक्सेसफुल आदमी कहलाएंगे। बात समझ रहे हैं हमारा? जिंदगी में कभी भी कोई आदमी जब आपको मिलेगा ना तो आपकी खैरियत पूछ नहीं पूछेगी, हैसियत पूछेगी। ये नहीं पूछेगी कि आपके पास कितने गर्लफ्रेंड है, ये ये नहीं पूछेगा। पूछेगा कि आपके पास कितना धन दौलत है, आपके पास कितना पैसा है। आपके नंबर ऑफ गर्लफ्रेंड्स कोई नहीं गिनेगा, आपके नंबर ऑफ बैंक बैलेंस गिनेगा। बात समझ रहे हो? तो इसीलिए जीवन में कभी भी इन सारी चीज़ों को छोड़ो, इसे इग्नोर करो। देखिए, जीवन में भी स्वाद दो प्रकार का होता है, जीवन में भी आनंद दो प्रकार के होते हैं। एक आनंद होता है जो टेम्प्रोरी होता है, एक होता है परमानेंट। जैसे कि मान लीजिए मैं एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए कि आपका मोबाइल कभी खो गया मार्केट में, ठीक है, तो आप क्या करोगे, पूरा बका जाओगे कि मेरा मोबाइल खो गया, मेरा मोबाइल खो गया। तो आप चारों तरफ मोबाइल को ढूंढोगे, आप इधर उधर ढूंढोगे, नीचे ढूंढोगे, ऊपर ढूंढोगे, घर में ढूंढोगे, बाहर ढूंढोगे, दोस्तों को फोन करोगे, भाई मेरा फ़ोन देखा, मेरा फ़ोन देखा क्या। लेकिन तो उसमें आपके आपके अंदर एक गजब का हलचल मच जाएगा, गजब का आपका अंदर से ए, क्या बोलते हैं उसको, दिल मचल जाएगा, आप मोबाइल ढूंढने लगोगे। लेकिन जैसे आपको मोबाइल मिलेगा, आपको एक इंटरनल बहुत मस्त वाली फीलिंग मिलेगी, आपको एक बहुत प्यारा सा आनंद मिलेगा। अब बताइए, जब आपको फ़ोन मिल जाता है तो क्या आप दोबारा फ़ोन को ढूंढेंगे? बिल्कुल नहीं ढूंढेंगे। तो जब वो फ़ोन आपको मिल गया तो आपको एक आनंद मिल गया, ये परमानेंट आनंद है, आप दोबारा आप उसको नहीं ढूंढेंगे। लेकिन जो आपके अनदर अनदर आनंद होती है, जैसे कि सेक्स का, जैसे कि आपका शराब का, या तो फिर किसी प्रकार का आप गलत काम कार्य करते हैं, तो इन सब के चीज़ों का जो आपके पास आनंद होता है, आपको ये परमानेंटली मिलता नहीं। आपको लगता है कि आपको मिल गया, लेकिन वास्तव में ये मिलता नहीं है। जैसे कि मान लीजिए अगर आप आज शाम में पार्टीज़ के एंजॉय किए, चिकन बर्गर खाएं या तो शराब पिए, तो आपको रिलैक्स मिलेगा, रात में सो गए। लेकिन क्या कल आपको इसी आनंद की वजह से कल आपको रिलैक्स मिलता? नहीं, कल शाम को आपको फिर चाहिए, तो फिर शाम को पार्टीज करोगे, फिर अगला शाम को फिर चाहिए। तो ये कैसी आनंद है? टेम्पोररी आनंद है। तो इसको कभी बुझाने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि आप इसको जितना बुझाने की कोशिश कीजिएगा ये उतना आपको अंदर से इंटरोगेट करेगा कि मुझे और दो, और दो, और दो, मतलब आपको एक प्रकार से लत लग जाएगी। ठीक है बच्चों, तो कभी भी जीवन में गलत कार्य के पीछे मत भागो, ये आपके जीवन को धीरे धीरे खोखला कर रही है, आप एकदम बर्बादी की ओर जा रहे हैं। कभी एक बच्चे को देखना, कभी ऐसा होगा, फील करोगे कि बच्चा दिखने में एकदम नॉर्मल लग रहा है, लेकिन उसके हाथों में सिगरेट है, वो गंदे दोस्तों के साथ घूम रहा है, पार्टीज कर रहा है। तो मैं कहना चाहूँगा बच्चों से कि जिस समय तुम अपने हाथों में सिगरेट लेकर सिगरेट जलाते हो, फूक के अपना आनंद लेते हो, उस समय सोचो कि तुम्हारा माता पिता, तुम्हारे बाप क्या कर रहा है। अगर तुम्हारे पिता उस समय कड़ी मेहनत कर रहे तो तुम्हें किसने अधिकार दिया कि उनके पैसे को, उनके पैसों को धुआं उड़ाने का? ये एकदम गलत है। तो कभी भी जीवन में कोई गलत कार्य करने से पहले एक बार सोच लो कि जिस समय तुम गलती कर रहे हो उस समय तुम्हारे माता-पिता क्या कर रहे होंगे, और क्या यह काम तुम्हारे माता-पिता के सम्मान को ठेस पहुंचाएगी या उनके छाती को गौरवान्वित करेगी। तो बच्चों, मैं अगली वीडियो में फिर से नया टॉपिक के साथ आऊँगा।